Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ रहा हूँ। देखिए DMart यानी कि AVENUE SUPERMART का शेयर, राधा किशन दमानी जी का शेयर, मतलब बहुत सिटीज़ में DMART के स्टोर आपने देखे होंगे। तो ऐसे टाइम पे भी देखिए क्या नतीजे आए हैं क्वार्टर फोर के, उनको देखते हैं, प्रॉफिट देखते हैं कितना हुआ, इन सारी बातों पे फोकस करते हैं इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी, क्योंकि यहाँ पे आप मिस करोगे बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। I R C T C में किस तरीके से रिटेल निवेशकों के हाथ में सारा माल थमा दिया गया, इस वीडियो को देखिए। एच डी एफ सी के शेयर में बड़ा संकट, लेवल टूटने की कगार पे है और अगला लेवल काफ़ी नीचे है। एस बी आई कार्ड के शेयर को झटका लगा है। एस बी आई के शेयर किस तरीके से लेवल टूटने के कगार पर, सारी वीडियोस ऑलरेडी क्रिएटेड, आप इनको देख सकते हो लेटेस्ट वीडियो के सीरीज में। मैं सीधे लेके चल रहा हूँ आपको DMART के रिजल्ट। AVENUE SUPERMART जबरदस्त शेयर जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन डेढ़ लाख करोड़ से ऊपर का है, प्राइस चौबीस सौ के आसपास है, डेट फ्री कंपनी, जबरदस्त कंपनी। लेकिन फिलहाल जो क्वार्टरली नतीजे आ रहे हैं उनको फोकस करते हैं। नतीजे कब आए? आज की डेट सैटरडे में ये नतीजे आए हैं और ये नतीजे आए हैं ऑलमोस्ट चार साढ़े चार बजे के आसपास। नतीजे कैसे रहे उनको एक नज़र देखते हैं डिटेल में। देखिए नतीजे, ये बी एस ई इंडिया की रिपोर्ट जो होती है मैं वही आपको अपलोड करके बताता हूँ, कहीं और से नहीं। कंसोलिडेटेड नतीजों के ऊपर बात करेंगे, सारे नंबर जो है वो करोड़ में, इनको ध्यान दें और स्टार्ट करेंगे टोटल इनकम से। इन नतीजों को देखिए, फोकस कीजिए। टोटल इनकम इस बार six thousand two hundred ninety crore है। जरा जूम करके आप देखिए six thousand two hundred ninety crore, और यही इनकम पिछले साल थी five thousand seventy four crore. Clear cut indication है कि ऑलमोस्ट इलेवन हंड्रेड करोड़ का जंप टोटल इनकम में देखने को मिल रहा है, जो पिछले क्वार्टर में था six thousand eight hundred fifteen crore का। तो आपने ये टोटल इनकम देखी पिछले साल मार्च क्वार्टर की, दिसंबर दो हज़ार उन्नीस का और इस क्वार्टर के ज़बरदस्त जंप देखने को मिल रहा है। लेकिन क्या एक्सपेंसेस में कटौती हुई या जंप इजाफा हुआ? जरा एक्सपेंसेस को भी नज़र डालिए, क्योंकि एक्सपेंसेस काफ़ी इंपॉर्टेंट, किस तरीके से employee cost, financial cost, depreciation cost, other expenses, उन सारी चीज़ों को देखोगे तो टोटल एक्सपेंसेस है five thousand nine hundred fifty seven crore, जो कि पिछले साल था almost four thousand seven hundred sixty seven crore, यानी कि सैंतालीस सौ करोड़ से फिफ्टी नाइन हंड्रेड करोड़ के आसपास एक्सपेंसेस में इजाफा हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में six thousand three hundred twenty five crore के आसपास के एक्सपेंसेस थे। ये भी आप देख पा रहे हो। ये जूम करके मैं आपको नंबर्स इसीलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि नंबर्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन रिपोर्ट्स में जब हम इसको आप वीडियो बनाते हैं तो काफ़ी धुंधले दिखते हैं ये, तो इनको आप ध्यान से देखिए। प्रॉफिट बिफोर टैक्स को जरा एक बार नज़र डालते हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स तीन सौ सात करोड़ से तीन सौ तैंतीस करोड़ तक गया है, जो कि पिछले क्वार्टर में था चार सौ नवासी करोड़। तो आप देख सकते हो तीन सौ सात करोड़ अभी का करंट प्रॉफिट बिफोर टैक्स है तीन सौ तैंतीस करोड़, और पिछले साल कितना था ये चार सौ नवासी करोड़। अब ओवरऑल देखते हैं इसके, क्योंकि टैक्सेशन में अभी कुछ फायदा मिलता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से मैं देख पा रहा हूँ ये प्रॉफिट फॉर the period है, profit after tax profit for the period, जो कि पहले पिछले साल एक सौ इक्यानवे करोड़ था और इस बार तीन सौ चौरासी करोड़ दिसंबर क्वार्टर में, और इस बार है दो सौ इकहत्तर करोड़।
क्लियर कट इंडिकेशन है एक सौ इक्यानवे करोड़ से profit before tax, profit for the period बढ़ता हुआ दो सौ इकहत्तर करोड़ तक गया है। यानी कि सीधे सीधे आप देख पा रहे हो कि अस्सी करोड़ का इजाफा, अस्सी करोड़ का jump net profit after tax में आपको देखने को मिला, जो कि मैं काफ़ी अच्छा कहूँगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट कहूँगा। एक बार फिर से आप इस एरिया को जूम करके देख लीजिए, बिल्कुल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दो सौ इकहत्तर करोड़ पहले था एक सौ इक्यानवे करोड़। अगर ओवरऑल आप प्रॉफिटेबिलिटी देखते हो फाइनेंशियल ईयर वाइज तो ये नंबर आपको खतरनाक लगेंगे। देखिए नौ सौ दो नौ सौ दो करोड़ से तेरह सौ करोड़ चला गया है प्रॉफिट, यानी कि चार सौ करोड़ का प्रॉफिट में इजाफा यहाँ पे देखने को मिला। बढ़िया प्रॉफिट मैं इसको कहूँगा डीमार्ट यानी कि एवेन्यू सुपरमार्ट के शेयर का। जरा अर्निंग पर शेयर देखते हैं, क्योंकि आप देखते हो कि डीमार्ट काफ़ी हाई पीई पे ट्रेड कर रहा है, यानी कि प्राइस टू अर्निंग के रेशियो पे, क्योंकि पूरा अगर अर्निंग पर शेयर के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी कम अर्निंग पर शेयर लगती है as per the share price. Four point two four की अर्निंग पर शेयर है और थ्री पॉइंट जीरो सेवन का लास्ट ईयर था, यानी कि clear cut three point zero seven से फोर पॉइंट टू फाइव के आसपास ये पहुंच चुकी है। बढ़िया, पूरे साल की अर्निंग पर शेयर देखे जाए तो चौदह फोर्टीन पॉइंट फोर सिक्स है, जो कि इस बार बढ़ के कितनी हो गई है, ट्वेंटी पॉइंट सेवन हो चुकी है इस फाइनेंशियल ईयर। तो ओवरऑल आपने देखा कि भाई बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, अब मैं क्यों कह रहा था आपको कि हाई पी का स्टॉक है, आपने देखा होगा कि शेयर की कीमत आपकी चौबीस सौ की और अर्निंग पर शेयर बीस रुपये के आसपास जो जा रहा है। तो आप क्लियर कट इस चीज़ को, सिग्नल को आप देख सकते हो कि किस तरीके से आपका पी रेशियो बढ़ेगा। बीस इक्कीस रुपये की अर्निंग पर शेयर है पूरे साल की और स्टॉक का प्राइस चौबीस सौ है, तो ये पी रेशियो तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। आप खुद डिवाइड कर लीजिए, देखिए पी रेशियो के हिसाब से देखिए किस तरह वन ट्वेंटी सेवन का प्राइस टू अर्निंग का रेशियो हो जाता है, और क्योंकि ई पी एस अब बढ़ के कितना हो गया, ट्वेंटी के आसपास हो गया, तो थोड़ा सा कम होगा, लेकिन प्राइस बढ़ जाएगा तो फिर उसी तरीके से ये आ जाएगा। प्रॉफिट ग्रोथ पिछले तीन साल का एवरेज इकतालीस परसेंट का और सेल्स ग्रोथ ये बत्तीस परसेंट का। DMART यानी कि रिटेल सेक्टर का बड़ा शेयर माना जाता है। जरा देखते हैं टेक्निकल लेवल पे कहाँ पे स्टैंड करता है, और पुराने प्रॉफिट पुराने प्रॉफिट्स अगर देखोगे तो आप किस तरीके से रेवेन्यू ग्रोथ हुई है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब रेवेन्यू ग्रोथ देखिए, बाईस सौ करोड़ से रेवेन्यू ग्रोथ होकर बीस हज़ार करोड़, दस गुना रेवेन्यू पिछले कुछ सालों में जंप हुई है। देखिए ये सारे रेवेन्यूज देखिए यहाँ पे बहुत ही तेजी से रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिली है। प्रॉफिटेबिलिटी को अगर देखते हैं तो साठ करोड़ का प्रॉफिट था, नब्बे करोड़ हुआ, और आज की डेट में this profit is beyond twelve hundred crore. तो इंपॉर्टेंट DMART का शेयर। अब देखते हैं DMART के शेयर के टेक्निकल पार्ट को। टेक्निकल पार्ट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, खास करके एंट्री एग्जिट लेवल करने। लोग आप देखिए कि इसको मैं जब बात करूंगा तो मैं मंथली से स्टार्ट करता हूं और आपको डेली आवरली तक लेके जाता हूं, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब ये मार्केट में आया था तो तीन सौ रुपये का शेयर शेयर था, लेकिन उसके बाद ऐसा जंप हुआ कि तीन सौ रुपये से जब ओपन ही हुआ ये, मतलब जब I P O आया था वो तीन सौ रुपये के आसपास था, छह सौ के आसपास ओपन हुआ। छह सौ से पहली रैली ने रुकने का नाम नहीं लिया और ये भागते हुए बहुत तेज़ी से गई। देखिए शॉर्ट टर्म ट्रेडर और मैं जो technical analysis करके ट्रेड करते हैं उनके लिए ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट था, लायंस अटैक ऑन मंथली, और ऐसा अटैक उसके बाद ज़बरदस्त। फिर आप देखिए करेक्शन आई और ऐसी करेक्शन आई आप कहोगे यार मैं इसमें करेक्शन में कहाँ पे एंट्री करता। देखिए बड़ी करेक्शन थी ये, और ये मान के चलिए एक स्विंग ट्रेडर के लिए तो बहुत ही अच्छा पॉइंट ये था। मंथली स्विंग देखिए किस तरीके से ट्रेड हुई। स्टॉक जो है सत्रह सौ के लेवल से काफ़ी टाइम करेक्ट हुआ। ये लो पॉइंट देखिए, फिर हायर लो देखिए, और जैसे ही आपका हायर हाई बनने लग गया उसके बाद स्टॉक में तेजी। करेक्शन आपको ये छोटे दिख रहे होंगे, लेकिन वीकली लेवल पर जब आप इनको देखोगे तो बहुत ही अच्छे करेक्शन ये आपके लिए हैं। जरा वीकली चार्ट पर नजर डालते हैं और समझने की कोशिश करते हैं इन छोटे छोटे पॉइंट्स को। ये पॉइंट्स आपको छोटे जरूर लग रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये हैं। अब देखिए छोटे छोटे करेक्शंस जो वीकली को आप डेली में देखते हो तो फिर पिक्चर आपकी क्लियर होती है, क्योंकि अभी आप हायर टाइम फ्रेम पे इनको देखें। ये करेक्शंस भी आपको अच्छी खासी एंट्री का मौका दे सकते थे। देखिए छोटे छोटे करेक्शंस, और उसके बाद आपने देखा होगा बड़ी करेक्शन, मेजर करेक्शन यहाँ पे स्टार्ट हुई थी जुलाई दो हज़ार अठारह के पॉइंट से। ये करेक्शन आई और कोई वीकली स्विंग स्विंग को ट्रेड करने वाला होता तो डेफिनेटली ये पॉइंट को वो अट्रैक्ट होता और इसकी एंट्री एग्जिट आप देखोगे। फिर वहाँ यहाँ पे जाके उसको सिचुएशन डिटेरिएट होती हुई नजर आई और दोबारा फिर से स्टॉक जो है करेक्टिव मोड में आया। लोअर हाई लोअर लो की सीरीज बनी, लेकिन अगर आप देखो कि करेक्शन कब रिजॉल्व हुआ, इस पर्टिकुलर करेक्शन में कहूँगा कि करेक्शन रिजॉल्व हुआ यहाँ पे, यानी कि इस पॉइंट पे जब करेक्शन आपका रिजॉल्व हुआ तब आपके पास मिला एंट्री का मौका। अगर आप इसको डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो आपको लोअर हाई लोअर लो की सीरीज देखने को मिलेगी, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एंट्री का और भी अच्छा सेफ पॉइंट ये था। फिर देखिए तेजी आई, इसको कहते हैं ब्रेकआउट। ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट के बाद पुल बैक, इसको कहते हैं पुल बैक, बढ़िया पुल बैक। पुल बैक के बाद देखिए स्टॉक कहाँ तक गया, स्टॉक गया आपका पच्चीस सौ छब्बीस सौ के। रिसेंट टाइम पे स्टॉक में बड़ी गिरावट आई, वापस सेवनटीन हंड्रेड के लेवल पर आया। आप कहोगे one one of the pull back की जो पिछले ब्रेकआउट के लेवल तक पुल बैक हुआ और अभी शेयर ने काफ़ी तेजी आपको दिखा दिया। लेकिन अब मैं आपको जो डिटेल दिखाने वाला हूं वो देखिए, वो डेली पे चल के समझते हैं। फिलहाल अगर वीकली पे भी मैं आपको करंट सिचुएशन देखे, देखिए अब तक तो पास्ट की सिचुएशन थी, करंट सिचुएशन को देखें शेयर की क्या चल रही है, इस सिचुएशन को समझने की कोशिश कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सिचुएशन है। वो है स्टॉक ने जंप लिया लेकिन करेक्शन ये क्या है, what is this, this is just a correction in a kind of pennant. मैं कहूँगा इसको एक, एक झंडे के फॉर्म में, एक पेनेंट के फॉर्म में करेक्शन है और ये करेक्शन में पुल बैक आया है, अब रिजल्ट अच्छा आया है तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये पुराने हाई को पार करने की कोशिश करेगा। ऑल्दो लास्ट वीक में प्राइस रिजेक्ट जरूर हुआ है, लेकिन ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगली रैली के लिए। पिछला रैली तो आपने देखा, अगली रैली के लिए ये इंपॉर्टेंट पार्ट। अब देखिए डेली टाइम फ्रेम पे इस चीज़ को समझने की कोशिश करिए। देखिए डेली हर टाइम फ्रेम में आपको इसीलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप चीज़ों को रिलेट कर पाए। तेजी आई, करेक्शन आया, what is this, this is just आपका lower higher low, higher low के बाद हायर हाई की फॉर्मेशन हुई। देखिए किस तरीके से एक छोटा सा आपको करेक्शन यहाँ पे मिला और आपको एंट्री का मौका भी दिया और उसके बाद स्टॉक ने क्या तेजी बनाई। थोड़ा करेक्शन यहाँ पे मिला, उसके बाद क्या तेजी बनाई। फिर देखिए फिर धीरे धीरे करके डाउनफॉल हुआ और डाउनफॉल देखिए किस तरीके से धीरे धीरे करके डाउनफॉल चला और कब से, फरवरी से लेके अभी मार्च सोलह सत्रह तक ये डाउनफॉल चला, उसके बाद तेजी देखने को मिली है।
जंप आया है और ये ऑलमोस्ट फ्लैट करेक्शन में इसको कहूँगा, फ्लैट करेक्शन वो भी रेंज कॉन्ट्रैक्शन काफ़ी अच्छी, लेकिन ये करेक्शन के बाद ये पुल बैक है और मुझे लगता है कि कल की मंडे ट्यूसडे जब मार्केट ओपन होगी ट्यूसडे को, उसके बाद यहाँ पे तेजी देखने को मिल सकती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सेटअप बनता हुआ नजर आ रहा है और अगली रैली के लिए डीमार्ट का शेयर तैयार हो रहा है। स्टॉप लॉस आपके पास रेडी है और आप देखिए पुल बैक भी रेडी है, बहुत ही बढ़िया पुल बैक मैं इसको कहूँगा और उम्मीद करूंगा कि इस रिजल्ट से वो जो आपका पॉजिटिव असर यहाँ पे देखने को मिले। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं करता जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और क्वार्टर फोर के नतीजे आपने देखे, एक सौ इक्यानवे करोड़ का profit. And thank you thank you for watching the video.